स्वागत है आपका India News के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं आपके साथ अतुल प्रताप सिंह। इस देश में विवाद किसी भी बयान पर हो सकता है, स्वाभाविक है। इतना बड़ा देश है, करोड़ों की अरबों की आबादी है और अलग-अलग विचारधारा है, और यही इस देश की खूबसूरती है, इस लोकतंत्र की खूबसूरती है। लेकिन कई ऐसे विवाद होते हैं जो कि लोगों के आस्था को सीधे हिट करते हैं, उसे एक तकलीफ के दायरे में ले जाते हैं। ताजा जो बयान है वो है Udhayanidhi Stalin का। मंत्री हैं, अच्छी बात भी कह सकते थे, हो सकता है कि Tamil Nadu के लिहाज से उनकी बात तो शायद उनकी राजनीति को शूट कर जाए, लेकिन पूरे देश में उनके बयान के बाद बवाल मचा है। वो चाहे हरियाणा हो, वो चाहे बिहार हो, वो चाहे देश की राजधानी दिल्ली हो, बड़े से बड़े कद के नेता और तमाम लोग जो कि सनातन से जुड़े हुए हैं वो अपनी नाराजगी खुलकर जाहिर कर रहे हैं। हरियाणा में गृह मंत्री अनिल विज ने कहा कि सनातन के बारे में अल्प ज्ञान है Stalin को। बिहार के सुशील मोदी कहते हैं कि ऐसे लोगों पर देशद्रोह का मुकदमा होना चाहिए। Stalin जानते ही नहीं है कि सनातन कब शुरू हुआ, सनातन का कोई अंत नहीं है, अनंत है, लेकिन अपने अल्प ज्ञान के चलते Stalin ने जो कह दिया वो सनातन का सीधे-सीधे अपमान है। उन तमाम देशवासियों का अपमान है जो कि सनातन परंपरा में अपनी आस्था रखते हैं। इस देश के अंदर तमाम पूजा पद्धति के लोग रहते हैं, उनको अपनी पद्धति को अपनाने, उसे निभाने का पूरा अधिकार है, लेकिन किसी दूसरे के पूजा पद्धति या उसके धर्म को किसी भी तरह से क्षति पहुंचाने, उसकी आस्था पर कोई अपनी तरफ से चोट पहुंचाने का अधिकार किसी को ना तो दिया गया और ना ही मिल सकता है। संविधान भी इसकी रक्षा करता है। लेकिन हमारे देश में राजनीति करने वाले, वो चाहे किसी भी दल के हों, मैं ये नहीं कह सकता कि कोई एक दल ऐसा है जो कि सनातन की रक्षा कर रहा है और बाकी दल उसके खिलाफ है, लेकिन अपनी अपनी राजनीति के हिसाब से जब जिसको जैसा मौका मिलता है वो अपने बयान के जरिए इन विवादों को जन्म देता है। व्यक्तिगत तौर पर, उसकी पार्टी के स्तर पर, उसके कार्यक्षेत्र के स्तर पर उसकी राजनीति को शायद इसका लाभ मिल जाता हो या मिला भी होगा या भविष्य में मिल जाएगा, लेकिन सनातनियों की आस्था को चोट पहुंचाना ये अपने आप में अपमानजनक है। देश के अंदर इस बयान के बाद एक रोष भी है, नाराजगी भी है और सियासी बयानबाजी भी है। Stalin अपने बयान पर आगे कायम रहते हैं या फिर इसको लेकर कोई सफाई पेश करते हैं, ये देखने वाला विषय होगा। लेकिन फिलहाल उनके बयान को लेकर बहुत ज्यादा बवाल मचा है और कहा जा रहा है कि Tamil Nadu में बीजेपी इसको बड़ा मुद्दा बना देगी। 24 के आम चुनाव के लिए बीजेपी इस वक्त Tamil Nadu में बहुत अंदर तक अपनी पैठ बनाने की कवायद में है, लेकिन इस बयान का असर सिर्फ Tamil Nadu तक रहेगा या देशव्यापी होगा, क्योंकि नरेंद्र मोदी जो कि देश के प्रधानमंत्री हैं और बीजेपी के शीर्ष नेता, उनका अंदाज उनको जानने वाले जानते हैं कि कब किस अंदाज में वो कौन सी बात करेंगे और किसी और के बयान को वो चुनाव के दौर में कैसे प्रस्तुत करेंगे, उसका कितना बड़ा सिनेरियो बना देंगे, ये अपने आप में सबने देखा समझा हुआ है। लेकिन बीजेपी की या नरेंद्र मोदी के पिच पर कई बार विपक्षी दल, उनके नेता फिसल जाते हैं।